नमस्कार। Toxic relationship, अभी हाल ही में एक घटना हुई, पूरे देश को हिलाकर रख दिया। सोशल मीडिया में ट्रेंडिंग में चल रही है और आपको भी पता होगा, aftab और shraddha की कहानी। ऐसी कहानी कि दिल को झकझोर कर देती है, रूह कांप जाती है। पुलिस की स्टडी कहती है कि aftab ने shraddha के 35 टुकड़े किए, 35 टुकड़े कर कर फ्रीजर में रख दिए और रोज एक एक टुकड़ा बाहर जंगल में फेंकता रहा। दोनों लिव इन रिलेशनशिप में रहते थे। अगर अपन इस घटना के बारे में सोचते हैं तो अपना रूह कांप जाती है। 35 टुकड़े शरीर के, ये सुनते ही पूरा शरीर सुन्न हो जाता है, पूरा शरीर थर-थर कांपने लगता है। ये स्टोरी पूरे देश को हिला दिया। इस स्टोरी ने यह सब कैसे हुआ? कहते हैं कि यह सब toxic relationship से होता है। आप लिव इन में रह रहे हो या पति पत्नी रह रहे हो या गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के रूप में रह रहे हो, अगर आपका रिलेशनशिप टॉक्सिक है ना तो उसे तुरंत खत्म कर देना, वरना आपके साथ में भी यह घटना घट सकती है। चाहे आप पति हो तो भी घट सकती है, चाहे आप पत्नी हो तो भी घट सकती है, चाहे आप रिलेशनशिप में रह रहे हो, लिव इन में रह रहे हो तो भी आपके साथ में घटना घट सकती है। अब आप कहोगे सर toxic relationship है क्या? बिल्कुल, इसको समझना पहले जरूरी होगा आपके लिए। Toxic relationship, टॉक्सिक का मतलब क्या होता है? जहरीला, पॉइजन, पॉइजन यानी आपका रिलेशन जहरीला अगर बन गया है ना, आप दोनों के बीच में जहर पैदा हो गया ना, तो उस रिलेशन को तुरंत खत्म कर देना। क्या पता आपके साथ में भी shraddha जैसी स्टोरी बन जाए। अगर रिलेशन में जहरीलापन आ जाए ना तो ध्यान रखना कि वो toxic relationship होती है। इससे पहले 2017 में मोहाली में आपने न्यूज में पढ़ा होगा, एक महिला ने अपने पति को, उसका पति 6 फीट का था, उसके पति को मारकर 2.5 फीट सूटकेस में बंद करके जंगल में फेंक दिया था। तो ऐसी घटना जब आप सुनते हो ना तो रूह कांप जाती है। यह सब कैसे होता है? toxic relationship से होता है। आपका रिलेशनशिप अगर जहरीला बन गया है तो उस रिलेशनशिप को तुरंत खत्म कर देना, वरना आपके साथ में भी aftab और shraddha वाली घटना घट सकती है। shraddha के 35 टुकड़े किए तो हो सकते हैं कि आपके साथ में भी ऐसा हो सकता है अगर आपका रिलेशनशिप टॉक्सिक है तो।
अब आप कहोगे सर कि सर toxic relationship पहचाने कैसे? हम पति पत्नी हैं या हम लिव इन में रह रहे हैं, अगर हमारा रिलेशनशिप टॉक्सिक बन गया है तो हम कैसे पहचानें? बिल्कुल toxic relationship को पहचानना बहुत जरूरी है। उसको कैसे पहचाना जाता है मैं अभी आपको बताऊं। नंबर वन, पार्टनर अधिकतर आपके साथ में मारपीट करता हो या गाली गलौज करता हो तो समझ लेना कि आपका रिलेशन टॉक्सिक होने जा रहा है। पार्टनर बात बात पर आप पे मारपीट करता हो, चाहे पति मारपीट करता हो चाहे पत्नी पति की मारपीट करता हो, और बात बात में आपको गाली गलौज करता हो, तो समझ लेना कि आपका रिलेशन टॉक्सिक हो गया। हाँ, कभी कभार वर्षों में एक दो बार गाली गलौज हो जाए या मारपीट हो जाए तो अलग बात है, लेकिन आए दिन हर महीने दो महीने अगर आपके साथ में मारपीट हो रही है, आपके साथ गाली गलौज हो रही है, तो समझ लेना कि आपकी रिलेशनशिप सही नहीं चल रही है। अभी तो ठीक है, धीरे धीरे, और जब आगे चलकर यह आपके लिए भारी पड़ सकता है। सेकंड, आपका पार्टनर आपको समय नहीं देता है, आपको समझता नहीं है। अगर आपका पार्टनर आपको जान करके नोइंगली आपको समय नहीं दे रहा है, आपको समझ नहीं रहा है, तो समझ लेना कि आपकी रिलेशनशिप गलत दिशा में जा रही है। उस रिलेशनशिप को वहीं स्टॉप कर दे। जब लिव इन में रह रहे हो, जब पति पत्नी रह रहे हो, तो एक दूसरे को समय तो देना जरूरी है ना, वही तो रिलेशनशिप होती है। जब आप एक दूसरे को समय नहीं दे रहे हो, आपका पार्टनर आपको समय नहीं दे रहा है, आपको समझ नहीं रहा है, तो वह रिलेशन कैसा? वह रिलेशन रिलेशन नहीं है, वह टॉक्सिक रिलेशन है, वो जहरीला रिलेशन है, उसे खत्म करना जरूरी है। आपका पार्टनर आपकी पर्सनल बातें दूसरों से शेयर करता है, आपका पार्टनर दूसरों के सामने आपकी मजाक उड़ाता है, तो समझ लेना कि यह toxic relationship है। पर्सनल बातें, एक दूसरे की पर्सनल बातें कोई किसी शेयर करता है? नहीं। सबके सामने कोई अपने पार्टनर की मजाक उड़ाता है? नहीं। अगर आपका पार्टनर ऐसा कर रहा है ना, तो समझ लेना कि आपकी रिलेशनशिप गलत दिशा में जा रही है, उसे रोकना, उसे आगे मत बढ़ने देना। आपका पार्टनर हर बात में आपको दोष दे। आप छोटी छोटी, जब पार्टनर के बीच में, आप दोनों के बीच छोटी छोटी बात हो, हर बात पर आपको दोष दे, उसकी गलती होती है तो भी आपको दोष दे, और छोटा मोटा कुछ भी कारण है तो बस सब कुछ तेरे कारण हुआ, सब कुछ तेरा, बस आपको ही दोष दे। अगर ये सब आपके घर में हो रहा है, आप लिव इन में रह रहे हो, ये भी आपके साथ में रह रहा है, तो आपको संभल लेने की जरूरी जरूरत है। धीरे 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 ये रिलेशन इतना खतरनाक स्तर पर पहुंच जाता है कि आपको पता नहीं चलता, और एक दिन इसका अंत कैसे होता है? मौत से होता है। इसलिए ऐसे रिलेशनशिप को खत्म कर देना बेहतर है। आपको उसके साथ रहते हुए गुस्सा महसूस हो, बेचैनी महसूस हो, निराशा महसूस हो, फ्रस्ट्रेशन महसूस हो, तो समझ लेना कि आपका रिलेशन टॉक्सिक होने जा रहा है। लीव में रहते हो या पति पत्नी रहते हो तो रिश्ता कैसा होता है?
एक दूसरे का प्रेम, व्यवहार और एक दूसरे का सपोर्टिंग रिश्ता होना चाहिए। लेकिन अगर आप दोनों साथ में रह रहे हो और मन में जब आपका पार्टनर साथ में हो तो मन में गुस्सा हो, उदासी हो, निराशा हो, फ्रस्ट्रेशन हो, नफरत हो, तो समझ लेना कि आपकी रिलेशनशिप टॉक्सिक की तरफ जा रही है, टॉक्सिक रिलेशनशिप है और उसको तुरंत रोक देना। अभी तो धीरे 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 स्टार्टिंग है और जब एक समय ऐसा आएगा कि जब उसको आप रोक नहीं पाओगे और वो आपके लिए बहुत ही भयानक रूप ले लेगा। और पता है टॉक्सिक रिलेशन में सबसे बड़ी गलती क्या करता है इंसान? सबसे बड़ी गलती यह करता है कि उम्मीद रखता है कि यार अब मेरा पार्टनर सुधर जाएगा, अब मेरा पार्टनर सुधर जाएगा। वो हर जादती, हर आदतें अपने पार्टनर की सहते जाता है। पार्टनर उसको मारता है, पार्टनर उसको गाली गलौज देता है, पार्टनर उसको इज्जत नहीं देता है, पार्टनर हर तरीके से उसे दुखी करता है, फिर भी वो सामने वाला उम्मीद पाले रखता है कि मेरा पार्टनर एक दिन सुधर जाएगा, मेरा पार्टनर एक दिन सुधर जाएगा। यही गलती लोग करते हैं टॉक्सिक रिलेशनशिप में, और यही गलती जब धीरे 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 जब आगे बढ़ती है ना, तो अंत में दोनों में से एक को मौत को गले लगाना पड़ता है। ऐसा है तो ऐसी उम्मीद ना पाले। हाँ, आप बार बार मौका देते हो अपने, एक बार मौका दो, दो बार दो। इंसान क्या करता है, बार बार अपने पार्टनर को मौका देता है कि अब सुधर जाएगा, अब सुधर जाएगा। कब सुधरेगा वो? वो नहीं सुधरेगा, उल्टा वो आपको मार देगा, जैसे बेचारी श्रद्धा के साथ में हुआ। तो जब आपका रिलेशनशिप टॉक्सिक बन जाए तो उसे तुरंत रोकिए। उम्मीद मत बांधिए कि मेरे साथ ठीक होगा, मेरे साथ ठीक होगा, मेरे साथ ठीक होगा, ऐसा कभी मत करो। अब आपका रिलेशनशिप टॉक्सिक बन चुका है, अब आपको पता है कि मेरा रिलेशनशिप टॉक्सिक है, तो उसे खत्म कैसे करें पता है आपको? सबसे पहले तो अपने पार्टनर से बात करें और तुरंत बोले उसे कि मैं यह रिश्ता खत्म करना चाहता हूं, खत्म करनी चाहती हूं। ऐसे रिश्ते को आप बिल्कुल लंबा न चलाएं। आपने कोशिश की कि आपका रिश्ता न टूटे, आपने कोशिश की कि आपने अपने तरफ से हर तरफ से प्रयास किया, लेकिन सामने वाला उस प्रयास में साथ नहीं दिया। तो अपने पार्टनर से तुरंत बोले और कहे कि मैं अपना रिश्ता खत्म करना चाहती हूं, और मूव ऑन करे, नई लाइफ जिए। क्या आप भी ये डरते हो कि यार मेरा पार्टनर मुझे छोड़ के चला जाए? छोड़ के चला जाए तो जाने दे, ऐसे टॉक्सिक पार्टनर के साथ में क्या रहना, जहरीले पार्टनर के साथ में क्या रहना। अगर आप जहरीले पार्टनर के साथ में रहोगे तो आज नहीं तो कल वही आपको डसेगा, और जब वो आपको डसेगा तो आपको मौत को गले लगाना पड़ेगा। इसलिए तुरंत रिश्ते को खत्म करें और टॉक्सिक पार्टनर के साथ में मत रहें। पार्टनर को बताए कि किस कारण से मैं तेरे से रिलेशन तोड़ रहा हूं या तोड़ रही हूं। पार्टनर को यह भी बताना जरूरी है कि यार मैं रिश्ता क्यों खत्म कर रहा हूं, मैं इसलिए खत्म कर रही हूं कि तेरी आदतें सही नहीं, तो अपने आप को सर्वे समझता है, तो अपने आप को घमंडी समझता है। जो भी कारण हो उस कारण को अपने पार्टनर को बताए और यह कहकर रिश्ता तुरंत तोड़ दे।
अगर आप भावनाओं में बहकर एकदम रिश्ता नहीं तोड़ पा रहे तो धीरे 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 रिश्ते को खत्म कर दे। कभी कभी होता है सामने वाले पार्टनर से भावात्मक लगाव होता है और रिश्ता नहीं तोड़ पाया जाता है, लेकिन कोई बात नहीं, धीरे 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 आप उस रिश्ते को तोड़िए, लेकिन उस रिश्ते में साथ मत रहिए। वो रिश्ता टॉक्सिक रिश्ता है, जहरीला रिश्ता है, वो आपको कभी भी खत्म कर सकता है। अगर आपको अपने पार्टनर से डर लगता है तो पुलिस की मदद लें। आप उससे रिश्ता खत्म कर रहे हो, आपको लगता है कि आपका पार्टनर आपके साथ कुछ भी गलत कर सकता है, तो पुलिस की मदद लें। बिना आप अपने स्वयं के दम पर ही सब कुछ ना करें। आपको लगता है कि यार मेरे साथ गलत हो सकता है तो पुलिस की मदद जरूर लें। तो ऐसे टॉक्सिक रिलेशन को आप तुरंत खत्म कर देना। अपनी जिंदगी टॉक्सिक रिलेशन की तरह मत चलाना, वरना आपके लिए नुकसानदायक हो सकती है और आपको मौत को गले लगाना पड़ सकता है।